नमस्कार दोस्तों, Career With Sandeep में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों सेट नंबर 18 यानी कि सेट नंबर कौन सा है आपका 18 नंबर सेट है, जो आपका ALP और टेक्नीशियन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रेलवे कोई भी जो आपका एग्जाम है वो आपका साइंस जो पूछेगा वो आपका क्वेश्चन इस वीडियो से आपका हूबहू उसमें देखने को मिलेगा। ये आपका कौन सा बुक से लिया गया है, तो यूथ पब्लिकेशन का जो साइंस वाला बुक है उससे लिया गया है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है कि उत्प्लावकता के सिद्धांत के आधार पर जहाज पानी में तैरते हैं, सर्वप्रथम इस सिद्धांत की पहचान करने का श्रेय किस वैज्ञानिक को दिया जाता है। तो इसमें आपको चार गो ऑप्शन दिया है, तो ऑप्शन आपको चूज करके बताना है कि इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा। यानी कि उत्प्लावकता का सिद्धांत, उत्प्लावकता का जो आपका सिद्धांत है कौन सा वैज्ञानिक ने दिया था। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। यानी कि कौन सा, आर्किमिडीज ने। उत्प्लावकता का सिद्धांत किस कौन सा दिए थे, तो आर्किमिडीज ने दिए थे। तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, आर्किमिडीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित में कौन सा कारक किसी दिए गए द्रव में वस्तु पर कार्यरत उत्प्लावन बल के परिणाम पर निर्भर करता है। यानी कि जो उत्प्लावन बल है, उत्प्लावन बल उसके परिणाम पर कौन सा इसमें निर्भर करेगा। तो देखिए इसमें आपको ऑप्शन सी ध्यान देखिए, इसमें दिया है तरल का पदार्थ घनत्व और उस इसमें डूबी हुई वस्तु का आयतन। अर्थात कहने का अर्थ हुआ, उत्प्लावन का अर्थ हुआ कि जी जो इसका घनत्व जैसे ज़्यादा रहेगा तो डूब जाएगा, घनत्व कम रहेगा तो पानी में तैरेगा। तो ऑप्शन सही सी नंबर इसका सही आंसर है। यानी कि जो उत्प्लावन बल है परिणाम पर किस पर निर्भर करेगा, तो घनत्व पर और आयतन पर। तो क्या हो जाएगा, घनत्व ज़्यादा रहेगा तो डूबेगा, घनत्व कम रहेगा तो वो क्या होगा, पानी में तैरेगा। तो ऑप्शन सी इसका क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। तो इसमें गलत कथन का हमको मतलब बताना है। चार ऑप्शन है इसमें। देखिए यदि उत्प्लावन यानी ऑप्शन ए में है, यदि उत्प्लावन बल वस्तु के भार से कम है तो वस्तु डूब जाएगी। यानी कि जो उत्प्लावन बल कहाँ लगता है, तो उत्प्लावन बल जो होता है नीचे से लगता है। जो उत्प्लावन बल, भार बल कौन लगता है, तो ऊपर से लगता है, वस्तु द्वारा पानी में, अब पानी द्वारा वस्तु पर उत्प्लावन बल। तो उत्प्लावन बल अगर भार से कम है तो वस्तु डूब जाएगी, सही है। यदि उत्प्लावन बल वस्तु भर से वस्तु के भार से अधिक है तो वस्तु तैरेगी, हम बिल्कुल ये भी सही है। यानी कि ये वाला और ये वाला दोनों सही है, क्योंकि उत्प्लावन बल अधिक रहेगा तो वस्तु क्या करेगी, तैरेगी। ऑप्शन सी में देखिए, यदि उत्प्लावन बल वस्तु के भार से कम हो तो वस्तु नहीं, ये आपका गलत है। तो गलत ऑप्शन हमको चूज करना है। तो मेरा सही आंसर कौन सा हो जाएगा, मेरा सही आंसर ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी नंबर। तो इसमें कौन सा हो जाएगा सही आंसर, तो अब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यानी कि उत्प्लावन बल क्या हो जाएगा, भार से कम है, तो भार से कम है तो यानी कि वस्तु डूब जाएगी। इसमें बोल रहा है तैर रही है, तो तैर रही है नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्प्लावन का केंद्र हमेशा होता है, तो इसका देखिए चार ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। उत्प्लावन का केंद्र जो होता है विस्थापित द्रव के आयतन के केंद्र क्या होता है, संपाती होता है। ऑप्शन बी नंबर इसका सही हो जाएगा। उत्प्लावन का जो केंद्र हमेशा क्या होता है, विस्थापित द्रव के आयतन के केंद्र क्या होता है, संपाती होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सिद्धांत का नियम, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, किस सिद्धांत या नियम के आधार पर वस्तुएं पानी में तैरती है। तो क्वेश्चन है कि किस सिद्धांत के आधार पर या नियम के आधार पर वस्तुएं पानी में तैरती है, तो उस, उस मतलब कौन सा सिद्धांत है जिसके कारण वस्तुएं पानी में तैरती है, तो वो सिद्धांत कौन सा है, तो आर्किमिडीज का सिद्धांत है। ऑप्शन सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आर्किमिडीज जितना भी तैरने और डूबने का सिद्धांत है आर्किमिडीज नहीं दिया था, तो ऑप्शन सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब किसी पिंड को किसी द्रव में पूर्णतः या आंशिक रूप से, पूर्णतः मतलब पूर्णतः डुबा दिया गया है, आंशिक मतलब थोड़ा थोड़ा डुबाया डुबाया जाता है, तब यह पिंड विस्थापित द्रव के भार के बराबर उत्क्षेप बल का अनुभव करता है। इसे का मतलब इससे किस सिद्धांत के रूप में जाना जाता है, तो ये जो आपका सिद्धांत है आर्किमिडीज का सिद्धांत है। ऑप्शन बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आर्किमिडीज का सिद्धांत दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार किसी द्रव में डूबे हुए पिंड द्वारा अनुभव किए जाने वाले उत्प्लावन बल निम्न में से किसके बराबर, तो विस्थापित द्रव के भार के क्या होता है, बराबर होता है। तो ऑप्शन बी नंबर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल को क्या कहते हैं, तो पानी के जो द्वारा जो होता है ऊपर की तरफ जो बल लगता है उसको हम उत्प्लावन बल कहते हैं। ऑप्शन सी नंबर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जहाज़ों की गति में वृद्धि डिटो डिटो पर आधारित है। जहाज़ों की गति, ये मतलब समझिएगा प्लेन, प्लेन का बात नहीं कर रहा है यहाँ पे, यहाँ है कि जहाज़ों की गति में वृद्धि यानी कि पानी वाला जो जहाज होता है उसको जहाज का बात कर रहा है, तो ये कौन सा हो जाएगा, आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित हो जाएगा। ऑप्शन ए नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊपरी प्रणोद और भार डॉट डॉट में पर, प्रयुक्त होते हैं। जो आपका ऊपरी प्रणोद और भार जो होता है, यानी कि भार कहाँ लगेगा, ऊपर से नीचे, और ऊपरी प्रणोद कहाँ लगेगा, नीचे से ऊपर, तो ये जो होते हैं विपरीत दिशा में क्या होते हैं, प्रयुक्त होते हैं, यानी कि ऑप्शन बी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी नंबर इसका सही आंसर, ऊपरी प्रणोद और भार विपरीत दिशा में लगते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक डूबे हुए पिंड पर पानी द्वारा लगाए जाने वाले उत्प्लावन बल का दूसरा नाम क्या है, तो जो पिंड के द्वारा जो पानी से पिंड पर पानी द्वारा जो आपका बल लगता है उत्प्लावन बल कहते हैं, उसका दूसरा नाम क्या होता है, उसको उत्क्षेप बल भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, तो उत्क्षेप बल भी कहते हैं। बी नंबर इसका सही आंसर भी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि आप एक गिलास को पानी और बर्फ़ के पूरी तरह से भरते हैं, ठीक, और बर्फ़ पूर्णतः गल जाती है तो क्या होता है। देखिए एक गिलास है, इसमें कुछ पानी है, इसमें बर्फ़ रखा हुआ है, ठीक, तो उसमें क्या हो जाए, बर्फ़ पूर्णतः पिघल जाएगा तो उसका जल जो स्तर होता है पूर्ववत, जल स्तर पूर्ववत बना रहता है, यानी कि जितना रहेगा उतना ही रहेगा। ऑप्शन सी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए कैसे होगा, यानी कि जो होता है, जो बर्फ़ जो होता है पानी में दबा हुआ रहता है, धंसा रहता है, और उसमें कुछ जगह छेकेगा, जैसे वो पिघलेगा तो ऊपर पानी के जो सतह से ऊपर जो था पानी बर्फ़ वो पिघल कर क्या होगा, जो जगह नीचे छेका था उसमें आके भर जाएगा, यानी कि पहले जितना ही जल रहेगा। तो कोई भी बर्फ़ पिघलेगा तो क्या होगा, यानी कि वो अपने पानी के स्तर को सेम का सेम बनाए रखेगा, यानी कि नहीं बढ़ेगा नहीं घटेगा, यानी कि पूर्ववत रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई वस्तु डूबती है तो वस्तु पर तरल द्वारा प्रयुक्त उत्क्षेप बल होता है। तो जो उत्क्षेप बल कम होगा तभी ना वस्तु डूब रही है। तो जो आपका क्या हो जाए, उत्क्षेप बल वस्तु के भार से अधिक होगा नहीं, उत्क्षेप पर वस्तु के भार से बराबर है। और तो ऑप्शन सी में जो है उत्क्षेप पर वस्तु से कम है, यानी कि जब उत्प्लावन बल कम रहेगा तभी ना वस्तु डूबेगी। ऑप्शन सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कोई भी वस्तु डूबती है तो वस्तु पर जो तरल द्वारा जो दाब लगाया जाता है वस्तु के भार से क्या होता है, कम होता है। तो सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उत्क्षेप बल और भार बल कार्य करते हैं। उत्क्षेप बल और भार बल काम काम काम, काम करते हैं तो विपरीत दिशाओं में काम करते हैं। ऑप्शन बी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी द्रव तल के लंबवत कार्य करने वाले बल को क्या कहते हैं? देखिए कोई भी द्रव है उसका लंबवत काम कर रहा है उसको क्या कहते हैं, उत्क्षेप बल कहते हैं। ऑप्शन ए नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा, उत्क्षेप बल। ठीक, क्या हो जाता है, उत्क्षेप बल को ही हम उत्प्लावन बल कहते हैं और वो लंबवत काम करता है विपरीत दिशाओं में। भार और उत्प्लावन बल के क्या करते हैं, विपरीत दिशा में काम करते हैं। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि आपका जब किसी वस्तु को पानी में डुबाया जाता है तो उस पर ऊपरी बल कार्य करता है, इस बल को क्या कहा जाता है? तो इस बल को हम क्या कहते हैं, तो उत्प्लावन बल कहते हैं। इसी को उत्क्षेप बल भी कहते हैं। किसके सिद्धांत है? तो आर्किमिडीज का सिद्धांत है। ऑप्शन बी नंबर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित नहीं है? यानी कि देखिए यहाँ पे आर्किमिडीज के सिद्धांत क्या दिया था, तैरने डूबने वाला जितना भी है सब आर्किमिडीज का सिद्धांत है। तो कौन सा आर्किमिडीज के सिद्धांत पर नहीं है? फर्स्ट में है इलेक्ट्रोमीटर, यानी ये भी आर्किमिडीज के सिद्धांत पे है। बी नंबर में है कि हवाई जहाज के पंखों के डिजाइनिंग। ती, तीन नंबर में है, सी नंबर में है कि जहाज़ों और पनडुब्बियों की डिजाइनिंग, और डी नंबर में हाइड्रोमीटर। तो ऑप्शन सी नंबर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा जो आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित नहीं है, यानी कि पनडुब्बियों का क्या है, डिजाइनिंग है। तो ये जो है आपका आर्किमिडीज के सिद्धांत पर नहीं है। तो ऑप्शन सी नंबर कौन सा हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से क्या आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित नहीं है। तो देखिए तो आर्किमिडीज के सिद्धांत पर इसमें भी क्या बताना है, आधारित नहीं है। तो आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है, उत्प्लावन उत्प्लावन का नियम या उत्क्षेप का नियम। कोई भी वस्तु पानी में तैर रही है, डूब रही है तो क्या हो जाएगा, उत्प्लावन का सिद्धांत हो जाएगा। तो एक में हाइड्रोमीटर, ये उत्प्लावन का सिद्धांत से संबंधित है। बी में है पनडुब्बी, यानी कि पानी में डूब रही है तो ये भी आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। लैक्टोमीटर, ये भी लिक्विड को मापता है तो ये भी क्या है आर्किमिडीज का। ओडोमीटर जो है दूरी का, बड़ी दूरी का इकाई है। तो जो ओडोमीटर जो बड़ी दूरी का इकाई है तो ये तो लिक्विड क्या है, तैरने डूबने वाला तो है नहीं। तो ऑप्शन डी नंबर जो हो जाएगा मेरा सही आंसर हो जाएगा, जो आपको क्या है आर्किमिडीज के सिद्धांत से संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कोई यदि कोई वस्तु पानी, यदि कोई वस्तु तैरती है तो वस्तु पर लग, वस्तु पर जल द्वारा लगाया जाने वाला उत्क्षेप बल क्या होगा। तो देखिए तो वस्तु जब तैर तैरेगी कब, जब उत्प्लावन बल या उत्क्षेप बल अधिक होगा, क्या जल द्वारा वो वस्तु पर अधिक लगेगा तभी तो वस्तु तैरेगी। तो वस्तु तैर रही है अर्थात क्या है ये जो है यानी कि वो जो वस्तु के भार से उत्प्लावन बल अधिक है। ऑप्शन डी में देखिए, ऑप्शन डी में दिया हुआ है वस्तु के भार से उत्प्लावन बल अधिक है, तो मेरा क्या हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि क्या हो जाएगा, अगर वहीं क्या हो जाएगा, उत्प्लावन बल कम हो जाता तो वस्तु डूब जाती, और वस्तु तैर रही है तो अर्थात उत्प्लावन बल उसका अधिक है वस्तु के भार के अपेक्षा। तो ऑप्शन डी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब, जब एक पिन को किसी तरल में पूरी तरह से या आंशिक रूप से डुबाया जाता है तब उस पर ऊर्ध्व दिशा में यानी ऊपर की दिशा में एक बल प्रयुक्त होता है जो उस पिंड के द्वारा विस्थापित किए गए तरल के भार के क्या होता है, बराबर होता है। यह किस नियम पर आधारित है? तो क्या है, आर्किमिडीज के तैरने डूबने का जितना भी सिद्धांत है सब आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित। ऑप्शन ए नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्प्लावन बल का परिणाम, उत्प्लावन बल का परिमाण तरल के डिटो डिटो पर निर्भर करता है। तो तरल के क्या किस चीज़ पर निर्भर करता है, घनत्व पर निर्भर करता है। क्यों घनत्व पर निर्भर करता है? क्योंकि घनत्व अधिक रहेगा तो वस्तु डूब जाएगी, और घनत्व कम रहेगा तो वस्तु तैरेगी। और तैरने डूबने का जितना भी सिद्धांत है ये सब आर्किमिडीज से संबंधित है। तो ऑप्शन बी नंबर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा।
उत्प्लावन बल का परिमाण किस पर निर्भर करता है? तो घनत्व पर निर्भर करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्प्लावन बल का डॉट डॉट द्रव के घनत्व और आयतन पर निर्भर करता है। तो उत्प्लावन बल का क्या घनत्व और आयतन पर निर्भर करता है? उसका परिमाण जो होता है घनत्व और आयतन पर निर्भर करता है, क्योंकि अगर घनत्व ज़्यादा होगा तो वस्तु डूब जाएगी, घनत्व कम रहेगा तो वस्तु तैरेगी, और जब वस्तु तैरेगी तो क्या हो जाएगा, यानी कि वस्तु का जो थी होगा भार होगा उत्प्लावन बल की अपेक्षा कम होगा, यानी कि वही परिमाण को बताता है। तो ठीक।